नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP NEWS. मैं हूं आपके साथ दीपिका ओझा। कहने को सरकार की सारी योजनाएं समाज के सभी वर्गों तक पहुंच रही हैं, लेकिन हकीकत इससे कुछ अलग ही है। ऐसा एक मामला छपरा के तरैया से है, जहां बेबस महिला सड़क पर रहने को मजबूर है। महिला गांव में लोगों के घर घर जाकर भीख मांगकर अपना गुजारा करती है। महिला का कहना है कि साल 2020 में बाढ़ के कारण उसका सब तबाह हो गया था, जिसके बाद मसरख गंडक कॉलोनी में रहने लगी। बता दें कि कॉलोनी में दो वर्षों तक रही, उसके बाद वहां बिल्डिंग तोड़ने का हवाला देते हुए उसे बाहर निकाल दिया गया। सारा सामान एक पिकअप वैन पर लोड कर भेज दिया गया। महिला बताती है कि ना उसके पास राशन कार्ड है और ना ही उसे विधवा पेंशन का कोई लाभ मिल रहा है। ऐसे में आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरह महिला महंगाई के दौर में अपना जीवन यापन कर रही है।
है किसी का कोई सहारा नहीं होते हैं, उनके भगवान सहारे होते हैं। एक ऐसे ही जीता जगता उदाहरण आपको हम दिखा रहे हैं। सारण के तरैया में एक बूढ़ी माँ है और उनकी ये आशियाना है, रहने का घर है और ये कहाँ के रहने वाली है, हम सीधे इन्हीं से बात करने की कोशिश करेंगे। आपके पति को मरे हुए कितने दिन हुआ?
पति का मरे हुए हो गया बीस बाईस बरस हो गया।
यानी 20-22 वर्ष से आप मांग कर ही खाती हैं।
जी।
तो साफ तौर पर देख सकते हैं कि 20-22 वर्ष हो गया इनको मांग कर खाते हुए, लेकिन इस सर, मौजूदा सरकार में भी इनको कोई अ, सुविधा नहीं मिल रहा है, ना कोई आशियाना है। कब इनकी घर उजड़ जाएगा, कब घर से बेघर हो जाएंगे, ये भगवान ही जानते हैं। तो आप देख सकते हैं साफ तौर पे यहाँ पे बर्तन रखी हुई और इसी में बनाती हैं और खाना वाना खाती हैं, लेकिन कोई सुविधा गवर्नमेंट की तरफ से नहीं है। लेकिन सवाल ये उठता है कि सरकार जब इतने सुविधा भी देते हैं तो ऐसे लोग क्यों घूमते हैं और एक विद्यालय के गेट पर है और आप देख सकते हैं यहाँ पे ये खंडहर है, ये विद्यालय के खंडहर है और खंडहर के बगल में ही अपना ये झोपड़ी गिराई हुई है और इस झोपड़ी में अपना गुजर बसर करती हैं। और कैमरा पर्सन राजेश के साथ मैं चंदन कुमार चंचल, छपरा।
चलिए फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। खबरों को विस्तार से जानने के लिए हमारी वेबसाइट www.tnpnews.in पर विजिट करें। धन्यवाद।